असलाम अलेकूम गाइज मैं हूँ जैगमतूर और आप देख रहे हैं जैगमतूर यूटूब चैनल गाइज इस वीडियो के अंदर हैंड जोन एक्सराइज नमबर टू जो है क्विक बुक्स उसका स्लूशन लेकर मैं हाजिर हो गया हूँ तो गाइज आपने मेरी वीडियो को लास तक देखना है वीडियो को स्किप नहीं करना ताकि आपको हर एक चीज की समझ आ सके तो क्विक बुक्स जो एक्सराइज नमबर टू है इसको बड़ा ही ब्रिफली जो है वो मैं डिस्कस करने वाला हूँ और आपको टोटल खेंडूझन की सिम्पल लिंक पर लिख करकर करें एक्सराइज और एक्सराइज कर सकते सकते हैं तो जी अपने चार्फ ट्रॉक करेंस सबस्क्राइब करें करें लाइक करें और कॉमेंड करें तो सबसे पहले अगर आपने आपने से यह exercise जो है इसका PDF जो है यह ओपन कर ले नहीं आपने से यह हमारे पास जो है learning outcomes है कि after completing this exercise you shall be able to activate inventory item feature in QuickBooks create items in QuickBooks such as तो यहां पर हम problem statement की तरफ चलते हैं तो activate inventory item feature तो सबसे पहले आपने क्या करना है आपने word open कर लेना है word open करने का एक तरीका मैं आपको बताता हूँ आपने simple जो है window, window key और R window key और R जब आप press करेंगे तो आपके पास run box खुल जाए इस पर आपने लिखना है win word यह क्या है simple गार वो in word लिखेंगे तो यह देखें हमारे पास Microsoft office जो है open हो रहा है जी Microsoft office जो है open कर ली है सबसे पहले आपने लिखना है open exercise no.2 quickbooks solve by अपने अपना नाम लिखना है और यहां से आपने क्या करना है यहां से आपने यह copy कर लेनी है ठीक है guys problem statement जो है यहां से copy करके अपने simple ms word के अंदर paste कर देनी है अब देखें task no.1 देखें activate inventory item feature for your housing construction company in your quickbooks अगर सबसे पहले हम अपना task देखें जो first no.1 पे है उन्होंने कहा है कि inventory item जो है वो activate करें simple आपने quickbooks open कर लेनी है तो guys quickbooks अगर तो आपको download करना नहीं आ रही तो i button में मैं link देदेगा अपनी दूसरी वीडियो की वो आप जाके देखें और आप quickbooks install कर लेंगे easily तो guys सबसे पहले हमने inventory जो है item वो open करनी है तो समने file पे जाना है अपने edit पे जाना है और preference पे जाना है यह देखें नीचे आजाना है अपने inventory item and inventory इस पर आजाना है complete preference पर click करना है यह देखें मैंने tick किया यह already किया हुआ है तो इसको हमने snapping tool की मदद से एक screen shoot आपने जो है वो ले ले लेना है ठीक है guys एक screen shoot ले लेना यहां से और यहां से आपने copy करना है सिंपल आप MS वाइड में जाके यहां पर पेस्ट यह देखी पेस्ट हुआ हमारा टास्क नमबर वन जो है complete हो चुका दूसरा टास्क क्रीटिंग following item of your own choice for your housing construction company quickbooks सबसे पहले वे inventory item तो quickbooks पर जाना है अपने इसको बैक कर देता हूं क्योंकि मैंने already किया हुआ inventory item जो है हमने create करना है simple आपने list पर जाना list पर जाने के बाद item लिस्ट पर जाना है और यहां पर item पर क्लिक करना है और यह देखें inventory part अपने select करना है यहां पर आपने item name लिखना है housing construction company के लिए हाज से तो मैं यहां पर स्टील लेता हूं ठीक है काई स्टील मैंनिफेक्टर पार्ट नमबर मैं जैगम तूर सौरी housing company ठीक है जी ओके यहां पर income जो account है यहां पर मैं select कर लेता हूं यह वाला construction income यह देखें हमारे पास inventory part यह create हो चुका है अपने sniping tool पर जाना है new पर जाना है और यहां पर आपने screen shoot इसका लेना है और copy करना है और आपने word पर जाके paste कर देना यह देखें उसके बाद है service item हमने create करनी अपनी quick books पर जाना है again इसको no कर देता हूं क्योंकि already मैंने किया हूँ जी अगे फिर new item पर new पर यह देखें लिखा हूँ जी service सबसे पहले service पर जाना यहां पर service आपने provide करनी है for example मैं लेख देता हूं जी professional fees ठीक है जी professional fees और account पर जाके construction name जो है income वो चूज कर लेनी और आपने okay कर देनी है sniping tool पर जाना है अपने new पर जाना है और आपने screenshot लेना है guys मैं आपको फिर कह रहा हूं आपने बड़े ही ध्यान से यह video देखनी है और skip तो बिल्कुल भी नहीं करनी ठीक है थाकि आपको हर एक चीज बहाँसानी समझा सके तो यहां पर copy करके word पर जाना है service item पर आपने paste कर देनी है आगे है जी non inventory item तो यहां पर जाना है अगेन आपनी तो मैं इसको नो कर दता हूं क्योंकि अलड़ी किया हुए item पर जाना है new पर जाना है यह देखें यह लिखा हुए non inventory पार्ट इस पर जाना है और इस पर आपने लिखना है guys कुछ भी लिख सकते हैं आप material लिख सकते हैं जो backup पर आया है तो यह जो non inventory पार्ट है इसमें मैं लिख देता वापिस भीजना जाता हूं तो housing company ठीक है जी और आपने यहां पर account पर जाके आपने construction income चूज करके ok कर देना है और sniping tool पर जाके आपने again new पर जाके इसका screenshot लेना है इस यहां पर copy करना है और यहां पर जाके इस पर paste कर देना है यह जखें guys तो आपकी exercise बिलकुल ready हो चुकी है इसको आपने LMS पर जाना है और वहां पर आपने simple submit कर देना तो exercise का link नीचे description में मैंने दे दूंगा तो वहां पर आप जाके exercise को access कर सकते हैं तो guys I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो like कर दे मिलते हैं किसी कर दो कर दो